हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Roop Chandra. आप देख रहे हैं YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru. Friends, आज हम आप लोगों को जो है हिंदी के, हिंदी में जो है विकारी, विकारी और अविकारी शब्दों के बारे में बताएंगे, जो मोस्ट इम्पोर्टेंस है, परीक्षाओं में पूछा जाता है कभी-कभी कि विकारी शब्द किसे कहते हैं, अविकारी शब्द किसे कहते हैं दोस्तों। और इसके अंतर्गत दोस्तों हम लोग संज्ञा, संज्ञा की भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग देखेंगे कि विकारी शब्द जो है दोस्तों किसे कहते हैं। विकारी शब्द हम लोग आज जो, जो टॉपिक हमारी रहेगी हिंदी दोस्तों, हिंदी के विकारी शब्द और अविकारी शब्दों के बारे में रहेगा। उसके अंतर्गत जो भी आएगा उस, उसको हम लोग चर्चाएं करेंगे दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों है शब्द के रूप, यानी पूछेगा कि शब्द के कितने रूप हुए दोस्तों। शब्द के दो रूप होते हैं। कितने रूप? शब्द के दो रूप होते हैं दोस्तों। पहला है विकारी शब्द, दूसरा है अविकारी शब्द। ये दो, दो दोस्तों दोनों बहुत ही परीक्षाओं में पूछते बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि विकारी शब्द किसे कहते हैं और अविकारी शब्द किसे कहते हैं। तो हिंदी के ये दो वर्ड जो है दोस्तों हम लोग को मालूम रहना चाहिए कि विकारी शब्द किसे कहते हैं और अविकारी शब्द किसे कहते हैं। सबसे पहले देखेंगे दोस्तों हम लोग विकारी शब्द, यानी विकारी शब्द किसे कहते हैं। तो दोस्तों विकारी शब्द उसे कहते हैं जिन शब्दों का, विकारी शब्द उसे उन शब्दों को कहते हैं जिन शब्दों का दोस्तों लिंग, वचन, कारक आदि के कारण रूप परिवर्तन होता है दोस्तों। यानी विकारी शब्द उसे कहते हैं दोस्तों जिन शब्दों का लिंग, वचन, कारक आदि के कारण रूप परिवर्तन होता है, यानी रूप में परिवर्तन होता है दोस्तों, उन्हें हम लोग दोस्तों उन्हें विकारी शब्द कहते हैं। यानी जिन शब्दों का दोस्तों लिंग, वचन, कारक आदि के कारण रूप परिवर्तन हो जाता है उन्हें जो है दोस्तों हम लोग विकारी शब्द कहते हैं। उन्हें कौन शब्द कहते हैं? विकारी शब्द कहते हैं। और दोस्तों अविकारी शब्द किसे कहते हैं हम लोग देखते हैं, बस इसी का विपरीत यानी इसी का उल्टा दोस्तों हो जाएगा। और जिन शब्दों में दोस्तों, जिन शब्दों में लिंग, वचन तथा कारक के कारण, कारक के कारण कोई परिवर्तन ना हो दोस्तों, उन्हें हम लोग अविकारी शब्द कहते हैं। यानी दोस्तों विकारी शब्द किसे कहते हैं? जिसमें लिंग यानी जिन शब्दों का लिंग, वचन, कारक आदि के कारण परिवर्तन हो जाता है उन्हें हम लोग विकारी शब्द कहते हैं। और अविकारी शब्द किसे कहते हैं दोस्तों? जिन शब्दों में लिंग, वचन तथा कारक के कारण कोई परिवर्तन ना हो, बस उसी का विपरीत, उसे हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं? अविकारी शब्द कहते हैं दोस्तों। अब देखते हैं दोस्तों हम लोग कुछ विकारी शब्द किसे कहते हैं, थोड़ा देख लेते हैं। पहले है संज्ञा।
संज्ञा के अंतर्गत दोस्तों संज्ञा किसे कहते हैं? जैसे लड़का है, लड़का से लड़का, लड़की, लड़के, लड़कियाँ, ये सब क्या है? संज्ञा किसी किसी व्यक्ति का नाम है। लड़का, लड़की, लड़के, लड़कियाँ। देखो इससे क्या होगा? लिंग यानी जो है रूप क्या हो जाएगा? परिवर्तन हो जाएगा दोस्तों। यानी इसमें जो है लड़का से लड़की हो गया, लड़के से लड़कियाँ हो गया, यानी इसमें लिंग परिवर्तन हो गया ना। तो इसे दोस्तों ये सब संज्ञा संज्ञा के अंतर्गत जितने भी शब्द आएँगे वो सब क्या होते हैं दोस्तों? उन्हें हम लोग विकारी शब्द कहते हैं। जैसे सर्वनाम है, अब सर्वनाम के अंतर्गत जितने भी आएँगे सब दोस्तों सब क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं। जैसे उसका, उसका से हो गया उसकी, उसके, उनकी आदि। ये सब क्या है दोस्तों? ये सब जो है विकारी शब्द के अंतर्गत आएँगे। यानी सर्वनाम के जो शब्द होते हैं दोस्तों वो भी विकारी के अंतर्गत आएँगे। देखो इसका जो है दोस्तों लिंग परिवर्तन हो गया, जैसे उसका से उसकी हो गया, उसके हो गया, उनकी हो गया आदि। यानी सर्वनाम के अंतर्गत जो शब्द आते हैं दोस्तों उससे भी विकारी शब्द बनाया जाता है दोस्तों। और मित्रों दोस्तों हम देखते हैं जैसे क्रिया, क्रिया के अंतर्गत जितने शब्द आते हैं उससे भी जो है विकारी शब्द बनता है। जैसे पढ़ता, पढ़ती, पढ़ता, पढ़ती, पढ़ते तथा पढ़ती आदि। पढ़ता, पढ़ती, पढ़ते, पढ़ती आदि। यानी देखो इसमें भी जो है लिंग यानी लिंग परिवर्तन हो गया ना दोस्तों, रूप परिवर्तन हो गया। तो क्रिया, संज्ञा, सर्वनाम ये सब भी दोस्तों क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं दोस्तों। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं विशेषण के अंतर्गत भी जितने शब्द आते हैं वो सब क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं। जैसे अच्छा हो गया, अच्छा से हम लोग क्या बना सकते हैं दोस्तों? अच्छी हो गया, यानी परिवर्तन, यानी रूप परिवर्तन हो जाएगा इसमें भी। तो यानी विशेषण अंतर्गत जो शब्द आते हैं दोस्तों वे भी जो है क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं। जैसे अच्छा हो गया, अच्छी हो गया, अच्छे हो गया, अच्छी हो गया, यानी अच्छा से अच्छी, अच्छे, अच्छा, अच्छी, यानी इसका भी लिंग परिवर्तन हो रहा है दोस्तों। तो यानी विशेषण के अंतर्गत जो भी आएगा वो भी विकारी शब्द होते हैं दोस्तों। अब थोड़ा दोस्तों हम लोग नोट देख लेते हैं। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि, इस प्रकार यह स्पष्ट है कि विकारी शब्द संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण तथा क्रिया है दोस्तों। क्रिया है क्योंकि इनके रूप रूपों में परिवर्तन होता है दोस्तों। यानी जो संज्ञा होते हैं, सर्वनाम होते हैं, विशेषण होते हैं तथा क्रिया होते हैं दोस्तों, ये भी इन, इनके जो है दोस्तों रूपों में क्या हो जाता है? परिवर्तन हो जाता है। इसलिए हम कह सकते हैं दोस्तों ये भी सब क्या होते हैं? विकारी शब्द होते हैं दोस्तों। अब थोड़ा हम दोस्तों बात करते हैं संज्ञा। संज्ञा किसे कहते हैं? अंग्रेजी में कहते हैं नाउन, हिंदी में कहते हैं संज्ञा। दोस्तों हम लोग संज्ञा किसे कहते हैं? बचपन से पढ़ते चले आए हैं संज्ञा दोस्तों किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, भाव, गुण के नाम को हम लोग क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। यानी हम, हम लोग छोटे से यानी एकदम बहुत पहले से जो है दोस्तों हम लोग संज्ञा के बारे में बहुत पहले पढ़ चुके हैं। संज्ञा यानी नाउन, इसके अंग्रेजी, अंग्रेजी में कहते हैं नाउन, हिंदी में कहते हैं संज्ञा। मित्रों संज्ञा की परिभाषा सबसे पहले देखेंगे। संज्ञा किसे कहते हैं? तो किसी व्यक्ति दोस्तों, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव भाव गुण के नाम को दोस्तों हम लोग क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। यानी किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान और भाव के गुण के नाम को संज्ञा कहते हैं। जैसे दोस्तों, जैसे पुस्तक हो गया, पुस्तक हो गया, गाय हो गया, भोपाल हो गया, पंकज हो गया, सुंदर हो गया, मानवता हो गया, बचपन हो गया, कलम हो गया आदि दोस्तों। यानी इन सब जो है दोस्तों किसके अंतर्गत आएँगे? संज्ञा के अंतर्गत आएँगे। किसी व्यक्ति हो गया, वस्तु हो गया, स्थान हो गया, भाव हो गया, गुण के नाम को हम लोग क्या कहते हैं? संज्ञा कहते हैं। जैसे पुस्तक हो गया, गाय हो गया, भोपाल हो गया, पंकज हो गया, सुंदर हो गया, मानवता हो गया, बचपन हो गया, कलम हो गया, यानी इन सब जो है दोस्तों संज्ञा के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। अब दोस्तों देखते हैं लोग संज्ञा के भेद, यानी संज्ञा के भेद बहुत होते हैं, लेकिन दोस्तों मुख्य रूप से संज्ञा के तीन भेद होते हैं। वैसे तो और भी होते हैं, लेकिन मुख्य रूप से दोस्तों संज्ञा के तीन भेद होते हैं। परीक्षाओं में पूछ सकता है मुख्य रूप संज्ञा कितने भेद? तीन भेद होते हैं। तो संज्ञा के मुख्य रूप से दोस्तों तीन भेद होते हैं। पहला क्या है दोस्तों? पहला है जातिवाचक संज्ञा, दूसरा है व्यक्तिवाचक संज्ञा, तीसरा है भाववाचक संज्ञा। नहीं, मुख्य रूप से तीन होते हैं दोस्तों, वैसे तो और होते हैं। तो दोस्तों जैसे द्रव्यवाचक संज्ञा हो गया, समूहवाचक संज्ञा हो गया, यानी ये भी संज्ञा के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग देखते हैं, एक एक की चर्चाएँ करेंगे। सबसे पहले दोस्तों हम लोग चर्चा करेंगे जातिवाचक संज्ञा, यानी जो है जातिवाचक संज्ञा दोस्तों किसे कहते हैं। तो जातिवाचक संज्ञा दोस्तों उसे कहते हैं जिन संज्ञा जिन संज्ञा शब्दों से, जिस, जिन संज्ञा संज्ञा शब्दों से दोस्तों किसी वस्तु या व्यक्ति की जाति का बोध हो, उन्हें दोस्तों हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं। यानी जिन संज्ञा शब्दों से किसी दोस्तों किसी वस्तु या व्यक्ति की जाति का बोध हो, उन्हें हम लोग जातिवाचक संज्ञा कहते हैं दोस्तों। जैसे गाय, गाय में दोस्तों किसी एक गाय तो है नहीं, गाय बहुत गाय होती है, यानी एक जात होती है। भाई गाय में बहुत गाय होती है, एक जात ही हो गया। मनुष्य हो गया दोस्तों, मनुष्य में भी एक जात होती है। और मनुष्य एक मनुष्य थोड़ी है दोस्तों, कई मनुष्य हैं। मनुष्य के अंतर्गत एक मनुष्य नहीं आते हैं, मनुष्य के अंतर्गत कई मनुष्य आते हैं, इसलिए हम कहते हैं मनुष्य की एक जाति है, यानी मनुष्य भी जात के अंतर्गत आ जाएगा। दोस्तों मैना है, मैना हम लोग जाते हैं दोस्तों कि मैना एक मैना नहीं है, बहुत मैना होते हैं दोस्तों। घर, घर भी आता है जात, ये एक घर थोड़ी होते हैं, बहुत घर में बहुत घर होते हैं। बंदर, बंदर की भी एक जात है दोस्तों, एक बंदर नहीं बहुत बंदर होते हैं। मछली, मछली में भी दोस्तों मछली में बहुत मछली होती है, तारा मछली, व्हेल मछली हो गया, यानी कई मछलियां होती हैं, एक मछली नहीं होती है। नदी दोस्तों बहुत नदियां होती हैं। पहाड़ हो गया दोस्तों, बहुत पहाड़ होते हैं। कुर्सी हो गया, बहुत कुर्सी हो गया। डॉक्टर दो दोस्तों आदमी कोई एक डॉक्टर तो होता नहीं, डॉक्टर बहुत होते हैं, कोई भी डॉक्टर हो सकता है। तो दोस्तों वकील हो गया, वकील में भी बहुत वकील होते हैं आदि। तो ये दोस्तों सब जातिवाचक संज्ञा होती है, मतलब एक जाति होती है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, जातिवाचक संज्ञा दोस्तों कहते हैं।
अब देखते हैं दोस्तों हम लोग व्यक्तिवाचक संज्ञा। कौन है? व्यक्तिवाचक संज्ञा दोस्तों। किसे कहते हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा? थोड़ा देखते हैं। जिस शब्द से दोस्तों, जिस शब्द से किसी एक ही वस्तु, व्यक्ति या पदार्थ का बोध हो, उसे हम लोग दोस्तों क्या कहते हैं? उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जिस शब्द से किसी एक ही वस्तु, व्यक्ति या पदार्थ का बोध हो, उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा दोस्तों कहते हैं। जैसे दोस्तों जैसे दोस्तों है, हिमालय हो गया, गंगा हो गया, रामायण हो गया, कंजिका हो गया, ईशान हो गया, आम हो गया, वाराणसी हो गया, सिक्किम हो गया इत्यादि। दोस्तों ये सब जो है व्यक्तिवाचक संज्ञा के अंतर्गत आ जाएँगे। एकदम सरल है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। अब है भाववाचक संज्ञा। भाववाचक संज्ञा नाम से लग रहा है कि इसमें भाव उत्पन्न हो दोस्तों, उसे भाववाचक संज्ञा कहते हैं। यानी जिस संज्ञा जिस संज्ञा शब्द से, जिस संज्ञा शब्द से किसी किसी वस्तु या व्यक्ति के गुण, धर्म, दशा, व्यापार आदि का बोध हो दोस्तों, यानी भाववाचक संज्ञा दोस्तों उसे कहते हैं जिस संज्ञा जिस संज्ञा शब्द से किसी वस्तु या व्यक्ति के गुण, धर्म, दशा, व्यापार आदि का बोध हो दोस्तों, उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं दोस्तों। जैसे जैसे दोस्तों लंबाई, मिठास, पशुता, मनुष्यता, नम्रता, शांति, मित्रता, सुंदरता, भलाई, चाल, समझ, बचपन इत्यादि दोस्तों। यानी दोस्तों ये सब किसके अंतर्गत आते हैं? भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत। यानी जिस संज्ञा सबसे दोस्तों किसी वस्तु के व्यक्ति के गुण, धर्म, दशा, व्यापार आदि का दोस्तों बोध हो, उसे हम लोग भाववाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे लंबाई हो गया, मिठास हो गया, पशुता हो गया, मनुष्यता हो गया, नम्रता हो गया, शांति हो गया, मित्रता हो गया, सुंदरता हो गया, भलाई हो गया, चाल हो गया, समझ हो गया, बचपन हो गया इत्यादि दोस्तों ये सब जो है दोस्तों भाववाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। अब दोस्त, दोस्तों देखते हैं दोस्तों कुछ और भी संज्ञाएं हैं, जैसे समूहवाचक संज्ञा एकदम सरला है, हम सब सब कुछ जानते हैं। समूह, समूह यानी क्लास, यानी क्लास में बहुत बच्चे रहते हैं, समूह होता है, भीड़ यानी भीड़ में बहुत से आदमी जुटे रहते हैं, झुंड हो गया, झुंड में भी दोस्तों बहुत आदमी होते हैं, परिवार, परिवार में भी बहुत आदमी होते हैं। तो यानी जो है ये सब दोस्तों समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आएगा, यानी कलेक्टिव नाउन के अंतर्गत आएगा। क्लास, भीड़ हो गया, झुंड हो गया, परिवार हो गया, ये सब दोस्तों जो है समूह वाचक संज्ञा के अंतर्गत आएँगे। एकदम नाम से है, कोई दिक्कत नहीं, बहुत सरला है। भाई क्लास में बहुत बच्चे होते हैं, भीड़ है, भीड़ झुंड है, परिवार है, तो एकदम पकड़ में आ जाएगा दोस्तों। ये सब जो है दोस्तों समूहवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं।
अब है दोस्तों एक और है, लास्ट है द्रव्यवाचक संज्ञा। द्रव्य से ही हम लोग मालूम हो गया कि द्रव्य किसे कहते हैं। घी हो गया दोस्तों, दूध हो गया, तेल हो गया, सोना हो गया, चांदी हो गया, कोयला हो गया, लोहा हो गया आदि दोस्तों। ये शब्द है दोस्तों द्रव्यवाचक संज्ञा के अंतर्गत आते हैं दोस्तों। इसी प्रकार से दोस्तों हमारा वीडियो जो है यहीं पर एंड होता है। अगर वीडियो आपको दोस्तों पसंद हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों में। दोस्तों इसी प्रकार से वीडियो हमारा एंड होता है। Thank you, thank you so much.